नमस्कार, मेरा नाम है deepak shukla और हमारे चैनल biology world पर आपका स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है Human Excretory System. देखिए, Human Excretory System में किस किस की प्रेजेंस होती है। पहला है, सबसे पहला आएगा वन पेयर kidney. तो वन पेयर kidney होती है जो मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन की फॉर्म में काम करती है। क्लियर है? इन वन पेयर के बाद वन पेयर इन दोनों kidney से एक एक क्या निकलती है? ureter निकलती है। क्या निकलती है? ureter. तो दोनों से एक एक निकलती है, तो वन पेयर ये भी हो गई। इसके बाद नेक्स्ट आता है यूरिन इस ureter से जाकर के एक ब्लैडर लाइक स्ट्रक्चर में कलेक्ट होती है जिसे हम urinary bladder बोलते हैं। और इसके बाद ये बॉडी से पास आउट करने के लिए एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर ओरिजिनेट होती है urinary bladder से, जिसको हम urethra बोलते हैं। क्लियर है ना? तो इतना Human Excretory System में इंक्लूड होता है। वन पेयर kidney, एक लेफ्ट साइड में एक राइट साइड में, दोनों kidney से ureter निकलता है, एक एक ureter. जो यूरिन हमारी किडनीज में फॉर्म होती है वो इस यूरिन को urinary bladder में लेके जाता है। ये पेल्विक कैविटी में प्रेजेंट होता है। यहाँ से जो बॉडी इसमें जो कुछ शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए जो यूरिन स्टोर होती है, इस यूरिन को urethra के थ्रू बॉडी से पास आउट कर दिया जाता है। अब अगर हम अपना kidney का स्ट्रक्चर देखें तो kidney के स्ट्रक्चर में क्या क्या होता है। देखिए, नॉर्मल लेवल पे भी हम पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम के इन सारे स्ट्रक्चर्स को छोटे लेवल पे डिस्कस करते हैं। तो ये kidney, सेकेंड kidney है, ये kidney से निकला ureter, ureter किस में ओपन होगा? urinary bladder में। और urinary bladder किस में ओपन होता है? urethra में ओपन होता है। तो देखिए इसमें ये आपका स्ट्रक्चर क्या है, this is kidney, ये है ureter, ये है urinary bladder और ये है आपका urethra. क्लियर है? तो ये नॉर्मल कंडीशन है। kidney में हमने आपको बताया है कि जब भी आप कोई फिगर बनाएंगे तो ये आपकी राइट साइड कंसीडर होगी और ये आपकी हाँ, ये आपकी लेफ्ट साइड कंसीडर होगी और ये आपकी राइट साइड कंसीडर होगी। जो आपकी राइट साइड है ये फिगर हमारी सिचुएशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, समझ रहे हैं ना। तो राइट साइड में क्या होता है, हमारा लिवर होता है, लिवर काफ़ी लार्ज ग्लैंड होती है जिसकी वजह से हमारी राइट kidney कुछ नीचे की तरफ शिफ्ट रहती है। तो ये हमने कंपेरेटिवली आप देख सकते हैं कि जो ये है ये कुछ लेफ्ट वाली kidney को ऊपर और राइट वाली kidney को कुछ नीचे बनाया हुआ है। क्लियर है? आप ये फिगर को नॉर्मल लेवल पे समझ रहे होंगे। तो अब हम अपना मेजर सबसे पहला जो पॉइंट है kidney, उस kidney को डिस्कस करेंगे। क्लियर है ना? तो देखिए kidney से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स को देखते हैं। Kidney, हम kidney की सबसे पहले लोकेशन की बात करते हैं। Kidney कहाँ होती है? Either side of the median line. हमारी जो बॉडी की मिडिल लाइन है इसमें दोनों आइदर साइड्स में होती है। जो हमारी एब्डोमिनल कैविटी होती है उसमें कुछ पीछे की साइड में कुछ एंटीरियरली प्रेजेंट होती है, ठीक है ना। तो these are anteriorly present in the abdominal cavity और कुछ मीडियन लाइन के दोनों तरफ प्रेजेंट होती है। दूसरा पॉइंट ये है कि जो हमारी किडनीज हैं, ये जो हमारी 12 थोरेसिक वर्टिब्री है, लास्ट थोरेसिक वर्टिब्री, ठीक है ना, लास्ट थोरेसिक वर्टिब्री से ये रन करती है थर्ड लंबर वर्टिब्री तक। कहां तक रन करती है? थर्ड लंबर वर्टिब्री तक। तो ये T12 से लेकर के L3 third lumbar vertebrae तक रन करती है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है और आपको याद होना चाहिए। क्लियर है ना? एक चीज और होती है, हमारी दोनों किडनीज को जो हमारी फ्लोटिंग रिब्स होती हैं जो आगे तक रन नहीं करती, 11th और 12th जो इधर से निकल के इस टाइप से आएंगी, ये क्या करती हैं, हमारी किडनीज को क्या करती हैं, प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं। तो protected by floating ribs, clear है ना? तो ये फ्लोटिंग रिब्स से प्रोटेक्ट की जाती है। अब अगर हम आगे का kidney से रिलेटेड कुछ नॉर्मल डिटेल देखें तो एक जो kidney है वो 10 to 12 centimetre long होती है। इसके अलावा 5 to 7 centimetre wide होती है और 2 to 3 centimetre thick होती है। ये डिटेल मैंने जो NCERT में दिया है उसको लिखा है, क्योंकि कभी कभी neet के एग्जाम में भी इस टाइप से क्वेश्चन पूछा गया है। क्लियर है? तो 7 to 12 इसकी लेंथ है 5 to 7 इसकी विड्थ है और 2 to 3 इसकी थिकनेस होती है। समझ रहे होंगे। इसके बाद अगर हम इसके वेट की बात करें तो 120 से लेकर के 170 ग्राम्स तक इसका वेट होता है kidney का। क्लियर है? तो ये एक नॉर्मल डिटेल थी kidney से रिलेटेड। चलिए अब हम kidney के फिगर को ड्रॉ कर लेते हैं और इससे रिलेटेड चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। बहुत ध्यान दीजिएगा क्योंकि बेसिक स्ट्रक्चर यहाँ से, बेसिक सारी चीज़ें यहाँ से आपके बेसिक्स क्लियर होंगे। अगर इसमें कुछ कमी रह जाती है तो आगे के टॉपिक्स को समझने में बहुत आपको प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि जो रीनल फिजियोलॉजी वाला पूरा पोर्शन है वो पूरा नेफ्रॉन और सारा वो कहीं ना कहीं इस फिगर से इंटरकनेक्टेड है। ठीक है ना। तो देखिए इसमें सबसे पहले क्या होता है, ये जो kidney का स्ट्रक्चर आएगा, देखिए इसमें मैं फिगर को आपके सामने बोर्ड पे इसलिए बनाता हूं कि आप लोग भी फिगर बनाना सीखें, और कोई रीज़न नहीं है इसका। और जिनको फिगर बनाने में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है वो इसको स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं और केवल कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं। ये हम kidney की renal capsule बनाई है हमने। यहाँ से kidney से ureter निकलती है। क्या निकलती है? ureter. इसको हम रीनल पेल्विस बोलते हैं। ये जो ट्यूब निकलती है इसको हम ureter बोलते हैं। इस kidney के ऊपर ये जो renal capsule है, अभी हमने जिसकी बात की है, इस renal capsule से बाहर एक यहाँ पर और एक फाइब्रस टिश्यू की लेयर होती है जिसको हम renal fascia बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Renal fascia. और इस renal fascia के नीचे एक एडिपोज टिश्यूज़ की लेयर होती है, फैटी टिश्यूज़ की, जिसको हम एडिपोज कैप्सूल के नाम से बोलते हैं। इसके बाद जो कंप्लीट kidney का स्ट्रक्चर है, इस kidney की जो कॉन्केव साइड है ये आउटर साइड रहती है बॉडी में, जिसको कॉन्वेक्स साइड बोलते हैं, और जो कॉन्केव साइड है वो कैसी रहती है, वो अंदर की तरफ रहती है। इस एक्चुअल में इस एरिया को हम क्या बोलते हैं? हाइलम बोलते हैं। एक चीज और समझते चलिए, हमारी kidney को एक आर्टरी की सप्लाई की जाएगी, रीनल आर्टरी की, ठीक है ना। तो वो इधर से ही जाएगी, हाइलम के एरिया से ही इंटर करेगी, पूरी बॉडी को, पूरी kidney को ब्लड सप्लाई करेगी, ब्लड का फिल्ट्रेशन होगा। फिल्ट्रेशन होने के बाद जो प्यूरिफाइड ब्लड है, जिसमें से सारा वेस्टेज आउट हो गया है, सारा यूरिया एक्सेट्रा बॉडी से एलिमिनेट कर दिया गया है, वो ब्लड बाहर निकलेगा रीनल वेन के थ्रू। तो रीनल वेन भी यहीं से निकलेगी, यानी कि रीनल आर्टरी भी यहीं से जाएगी, रीनल वेन भी यहीं से निकलेगी। हर ऑर्गन को एक नर्व की सप्लाई की जाती है, तो इसको एक नर्व की सप्लाई की जाएगी, तो वो नर्व भी यहीं से अंदर जाएगी, ठीक है ना। इसके अलावा एक लिम्फ वेसल भी होगी, उसकी भी एंट्री यहीं से होती है। तो आपके माइंड में ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि इस एरिया को हम हाइलम बोलते हैं और ये सारी चीज़ों की एंट्री यहीं से हो रही है, या जो चीज़ यहाँ से निकल रही है वो यहीं से निकल रही है। हमने चलिए इसके बाद हम देखते हैं kidney के कंप्लीट पार्ट को दो भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें जो हमारा आउटर पार्ट है इसको हम कॉर्टेक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कॉर्टेक्स। और जो इनर पार्ट है उसको हम मेड्यूला बोलते हैं। हम इस मेड्यूला को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए होता क्या है एक्चुअल में, kidney में थोड़ा सा हम फिगर ड्रॉ कर लें, उसके बाद हम चीज़ों को थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तब तक आप फिगर को देख के इस चीज़ों को समझ सकते हैं। कुछ इस टाइप की सिचुएशन होती है और इसमें कुछ स्ट्रक्चर्स की यहाँ पर प्रेजेंस दिखाई देती है और इन स्ट्रक्चर्स को हम पिरामिड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पिरामिड्स। जिन चीज़ों को हम ड्रॉ कर रहे हैं आप समझिए, इन चीज़ों को ध्यान दीजिए, इनको हम पिरामिड्स बोलते हैं। क्लियर है ना? रीनल पिरामिड्स। इन पिरामिड्स का नंबर लगभग हर एक kidney में, पिरामिड्स का नंबर लगभग हर एक kidney में 10 to 12 या 10 to 13 तक होता है।
नेक्स्ट, इसमें जो ये बाहर का रीजन है, इस पूरे रीजन को हम क्या बोलते हैं? इस पूरे रीजन को हम कॉर्टेक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इस रीजन को हम कॉर्टेक्स के नाम से जानते हैं। कॉर्टेक्स हमसे कुछ कंपैरेटिवली ज़्यादा बड़ा बन गया है और ये जो एरिया कुछ छोटा बन गया, बट आपको फिगर को समझना है तो आप बहुत ध्यान से इन सब चीज़ों को समझ सकते हैं। चलिए, जो बाहर वाला ये कॉर्टेक्स रीजन होता है, जिसको हम इस ब्लू कलर के डॉटेड पॉइंट से दिखा रहे हैं, ये कॉर्टेक्स क्या होता है? ये जो कॉर्टेक्स है इनको हम थोड़ा सा पिरामिड्स को और बड़ा कर देते हैं। ये जो पिरामिड्स हैं इनको हम थोड़ा सा और बड़ा यहाँ पे दिखा देते हैं, क्योंकि जो एक्चुअल में थोड़ा सा बड़ा साइज होता है इनका। हम बोल चुके हैं आपको, अगर आपको लग रहा है वीडियो बहुत लंबा हो रहा है तो आप इन चीज़ों को स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि हम सारी चीज़ों को समझाने वाले हैं। ठीक है, फिगर उन लोगों के लिए बनाते हैं जिन लोगों को फिगर बनाने में प्रॉब्लम है, तो वो लोग इधर से सीख सकते हैं। चलिए, इसकी हम लेवलिंग करते हैं इस पूरे टीएस ऑफ kidney की। ठीक है ना, टीएस का एक्चुअल में ये एलएस है, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है इसका। हम पॉइंट्स को सबको देखने की कोशिश करते हैं। चलिए, सबसे पहला ये देखो, हमने आपको बताया था ये जो फाइब्रस टिश्यू की एक लेयर होती है, इसको हम Renal fascia बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Renal fascia. ये कहीं ना कहीं इस kidney को प्रोटेक्ट करने के लिए होती है। इसके नीचे जो होता है that is adipose capsule. क्या होता है? एडिपोज टिश्यू, फैट सेल्स होती हैं यहाँ पर जो प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं, तो इसको एडिपोज कैप्सूल बोलते हैं। और kidney के कॉर्टेक्स के जस्ट ऊपर जो एरिया होता है, जो ये भी फाइब्रस टिश्यू की लेयर होती है, जिसे हम renal capsule बोलते हैं। क्या बोलते हैं? It is called renal capsule. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिए। इसके बाद ओवरऑल कंप्लीट kidney को हमने टू पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो जो बाहर का पार्ट होता है डॉटेड हमने दिखाया है, इसको हम कॉर्टेक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कॉर्टेक्स। एक चीज और समझिए कि जो कॉर्टेक्स है ये बीच बीच में रन करता है इन मेड्यूला के बीच में। ये कॉर्टेक्स रीजन बीच बीच में आपको दिखेगा, जो ये पिरामिड्स हैं इनके बीच बीच में यहाँ पर आपको इसकी ग्रोथ दिखाई देती है। कॉर्टेक्स बाहर से अंदर की तरफ ग्रो कर जाता है। इसको हम कॉलम्स ऑफ बर्टिनी बोलते हैं और ये भी क्वेश्चन आता है।
ठीक है ना। तो इसको कॉलम ऑफ बर्टिनी, ये इंपॉर्टेंट है कि ये है क्या, तो ये कॉर्टेक्स की मेडुलरी रीजन में जो ग्रोथ है उसको बोलते हैं। ये तो बाहर का रीजन हो गया। जब हम इस एरिया की बात करेंगे, इस एरिया की, तो इस एरिया को हम क्या बोलते हैं? मेड्यूला बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मेड्यूला। हम इस पूरे एरिया की बात कर रहे हैं आपसे, ठीक है ना। इस एरिया को हम मेड्यूला बोलते हैं। इस मेड्यूला में जो ये स्ट्रक्चर्स मिलते हैं इनको हम मेड्यूलरी पिरामिड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मेड्यूलरी पिरामिड्स बोलते हैं। ये जो मेड्यूलरी पिरामिड्स हैं, ये जो ये एरिया है, ठीक है ना, इसको हम जहां पर ये मेडुलरी पिरामिड्स खुलते हैं इस एरिया को हम रीनल पेपिला बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रीनल पेपिला बोलते हैं। समझ रहे होंगे आप। अभी हम और डिटेल में इसको लेने की कोशिश करेंगे। ये रीनल पेपिला जिस एरिया में खुलता है, जिस एग्जैक्ट एरिया में रीनल पेपिला इस एरिया में खुल रहा है, इसमें खुल रहा है, इस एरिया में खुल रहा है, इसमें खुल रहा है, इसको हम माइनर कैलिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Minor calyx. Clear है ना। इन माइनर कैलिक्स का नंबर वही लगभग 7 to 13 के आसपास होता है। क्लियर है ना। और जो मेडुलरी पिरामिड्स है इनका बुक में आपको दिया रहता है 12 to 10 to 13 के आसपास। लगभग आप ये मान के चलिए एक मेडुलरी पिरामिड इस एक स्ट्रक्चर के बेस पर खुलता है। आप समझ रहे होंगे। इसके बाद क्या होता है, जो ये माइनर कैलिक्स होते हैं, ये माइनर कैलिक्स एक जिस बड़े एरिया में, जैसे ये एक माइनर कैलिक्स है, ये एक माइनर कैलिक्स है, ये एक माइनर कैलिक्स है, ये तीनों माइनर कैलिक्स जिस एरिया में खुल रहे हैं, ये जैसे 1 2 3 4 हमने इकट्ठे दिखा दिए, ये इस एरिया में खुल के आ रहे हैं, तो ये एरिया आपका मेजर कैलिक्स हो गया। ऐसे ही जो ये दोनों हैं ये इसमें खुल रहे हैं, तो इस एरिया को हम क्या बोलते हैं, इसको हम मेजर कैलिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जहां पर ये खुलते हैं, हम इस पार्टिकुलर पॉइंट को जहां पे दोनों चीजें खुल रही हैं, कई माइनर कैलिक्स खुल रहे हैं, इसको हम मेजर कैलिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Major calyx. और जो मेजर कैलिक्स होते हैं इनका नंबर 2 to 3 होता है। क्लियर है ना, समझ में आया होगा आपको। इसके बाद ये वाला जो रीजन होता है पेल्विस लाइक दिखाई देता है, इसको हम रीनल पेल्विस कहते हैं।
renal pelvis, और ये जो आगे का एरिया है यहाँ पर, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम ureter बोलते हैं। ये ureter पूरी ट्यूब है आगे, ठीक है ना, जो रन करके urinary bladder तक जाती है। तो देखिए हमने इसमें सारी चीज़ों को समझा दिया है, ठीक है ना। अभी हम जब नेफ्रॉन बताएंगे तो एक्चुअल में नेफ्रॉन का पूरा कनेक्शन क्या है और कैसे कैसे यूरिन का कहाँ से कहाँ जाती है, इस चीज़ को समझिए। एक क्विक रिवीजन ले लेते हैं। सबसे बाहर Renal fascia है, फाइब्रस टिश्यू जो प्रोटेक्ट करती है, adipose capsule fat tissue protect करने के लिए बाहर से प्रेजेंट है। renal capsule भी फाइब्रस, ये भी प्रोटेक्ट करता है कहीं ना कहीं। आउटर रीजन कॉर्टेक्स है, ये कॉर्टेक्स इनर ग्रो करता है मेडुलरी पिरामिड्स के बीच में, इनको रीनल कॉलम्स ऑफ बर्टिनी बोलते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो मेडुलरी रीजन है, इस पूरे मेडुलरी, हमने मेडुलरी पिरामिड को नहीं दिखाया है, हमने इस रीजन को दिखाया है, मेडुलरी पिरामिड और ये पूरा रीजन। तो जो मेडुलरी इसमें मेडुला रीजन में मेडुलरी पिरामिड्स होते हैं जिनका नंबर 10 to 13 होता है। और ये मेडुलरी पिरामिड्स एक्चुअल में ये मेडुलरी पिरामिड्स किसमें खुलते हैं, रीनल पेपिला में खुलते हैं। रीनल पेपिला माइनर कैलिक्स में खुलता है। आप एक चीज मान के चलिए, जितना नंबर ऑफ मेडुलरी पिरामिड्स होगा उतना ही नंबर माइनर कैलिक्स होगा, ठीक है ना, उतना ही होगा। तो आप इसको 10 to 13 ही ले सकते हैं, ठीक है ना। इसके बाद क्या होगा, माइनर कैलिक्स जिस एरिया में खुलते हैं उस एरिया को मेजर कैलिक्स बोलते हैं। लगभग 1 2 3 average 2 to 3 major calyx present होते हैं। ये रीनल पेल्विस हो गया, ये ureter हो गया। ये फिनिश हुआ हमारा टॉपिक इस kidney के स्ट्रक्चर से रिलेटेड। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मुझे लग रहा है आपके लिए यूजफुल रहेगा। आगे के बचे हुए पॉइंट्स को हम डिस्कस करते हैं। तो इस फिगर की तो अब कोई रिक्वायरमेंट है नहीं, तो इसको हम मिटाए देते हैं। देखिए आगे kidney के बारे में मैंने आपको बता दिया। kidney से जो यूरिन फॉर्म होती है, जितनी भी यूरिन का फॉर्मेशन kidney में होता है वो kidney से कहाँ जाएगी, वो kidney से उस kidney के ureter में जाएगी। क्लियर है ना? अब फिगर तो क्लियर है, ये kidney, ये ureter, और अभी तो हम बहुत डिटेल में सब कुछ बता ही चुके हैं, बस एक प्रेजेंटेशन के लिए urinary bladder और ये urethra, ठीक है ना, समझ रहे हो। तो ये ureter है, ureter की लेंथ नॉर्मल बेस पे 25 to 30 centimetre होती है, ठीक है ना। ये जो ureter है ये transitional epithelium का बना होता है। किसका बना होता है? transitional epithelium का। हमने transitional epithelium के बारे में एक इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। हर एक Epithelial tissue basement membrane के ऊपर होती है, लेकिन केवल transitional epithelium वो है, ठीक है ना, जो किसी बिना बेसमेंट मेम्ब्रेन के होती है। तो कभी कभी क्वेश्चन आता है the epithelial tissue which is without basement membrane, तो आपका आंसर transitional epithelium टिश्यू होता है, ठीक है ना। समझ रहे होंगे, ट्रांजिशनल का मतलब होता है जिनमें कुछ चेंजेस हो जाएं, ठीक है। अभी हम बताएंगे आगे होता क्या है एक्चुअल में। इसके बाद तो ये मेन आपका ureter हो गया। ureter के बाद आप किस पे आते हैं, दूसरा आपका आता है urinary bladder. तो देखिए urinary bladder भी किसका बना होता है, transitional epithelium का। पहली बात तो ये पेल्विक रीजन में प्रेजेंट होता है। किस में होता है? पेल्विक रीजन में प्रेजेंट होता है। किसका बना होता है? ये भी transitional epithelium का ही बना होता है। किसका बना होता है? transitional epithelium का ही बना होता है। क्या काम करता है ये transitional epithelium? एक्चुअल में इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा होती है। आप देखते हो कि कई बार आप बहुत टाइम तक यूरिनेशन के लिए नहीं जा पाते हो, तो पूरा urinary bladder भर जाता है यूरिन से, तो इसमें डिस्टेंशन बहुत ज़्यादा हो जाता है। ट्रांजिशन मतलब चेंजेस से रिलेटेड है, तो बहुत डायलेट कर जाता है urinary bladder काफ़ी यूरिन को कलेक्ट करने के लिए। आप समझ रहे होंगे। इसके बाद क्या है, अगर हम urinary bladder की कंडीशन को देखें तो एक्चुअल में क्या होता है, इसमें एक मसल्स होती हैं जिन्हें हम डेट्रूसर मसल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेट्रूसर मसल्स। ये भी कंपटीशन का क्वेश्चन है, ठीक है। जो मसल्स हैं और इसमें इसके जो टिश्यूज में इसकी जो लाइनिंग होती है, इसमें 3 लेयर्स होती हैं मसल्स की। तो एक होती है आउटर, ठीक है, और एक होगी इनर। तो जो आउटर और इनर हैं ये आपकी बनी होती हैं लॉन्गिट्यूडनल मसल्स की। किसकी बनी होती हैं? लॉन्गिट्यूडनल मसल्स की बनी होती हैं। वहीं पर जब हम बात करते हैं मिडिल की, तो मिडिल किसकी बनी होती है? मिडिल बनी होती है सर्कुलर मसल्स की। किसकी बनी होती है? सर्कुलर मसल्स की, क्योंकि urinary bladder के कंट्रक्शन की भी रिक्वायरमेंट होती है जब हमें यूरिन को बॉडी से बाहर पास आउट करना होता है। आप इस चीज़ को समझ रहे होंगे। इसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं। इस पॉइंट को, urinary bladder के पॉइंट को थोड़ा क्लियर करने की कोशिश करते हैं। जैसे ये है urinary bladder, ठीक है ना, ये निकला इससे urethra, ये इससे urethra निकला हुआ है, यहां से आया है ureter, ये यहां खुल रहा है, इधर से ureter आया है, ये यहां खुल रहा है, और एक इस urethra की ओपनिंग है यहां पे। थ्री ओपनिंग्स है urinary bladder में। तो इन थ्री ओपनिंग्स की वजह से ये कुछ ट्रायंगुलर सा एरिया अपीयर होता है। जो ट्रायंगुलर सा एरिया अपीयर होता है इसको हम ट्राइगॉन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्राइगॉन बोलते हैं। क्लियर है? तो समझ लिए होंगे आप लोग। इसके बाद जो urethra की ओपनिंग पर यहां पर एक तो इंटरनल स्फिंक्टर होता है। क्या होता है? इंटरनल स्फिंक्टर या इनर स्फिंक्टर, और एक होता है एक्सटर्नल स्फिंक्टर। कितने स्फिंक्टर्स होते हैं? दो, ठीक है ना। तो जो ये वाला स्फिंक्टर होता है इनर वाला, ये इनर स्फिंक्टर क्या करता है? इनवॉलंटरीली रेगुलेटेड होता है, ठीक है ना। बॉडी इनवॉलंटरीली इसको रेगुलेट करती है, लेकिन ये जो एक्सटर्नल स्फिंक्टर होता है ये वॉलंटरीली रेगुलेट होता है। मतलब हमारी स्केलेटल मसल्स का बना होता है ये, और हम अपनी विश के अकॉर्डिंग भी आप देखते हो यूरिन को होल्ड कर लेते हैं, यूरिनेशन होता है, हमको होने की स्टिमुलस आता है बट हम उसको करते नहीं हैं। तो वो इसकी वजह से है क्योंकि जो ये एक्सटर्नल स्फिंक्टर है, एक्सटर्नल स्फिंक्टर हम इसको होल्ड करने की टेंडेंसी रखते हैं क्योंकि ये स्केलेटल मसल्स का बना होता है। क्लियर है? एक लास्ट पॉइंट आएगा इसके बाद जो है हमारा urethra से रिलेटेड। तो चलिए हम इसको भी देख लेते हैं, कहीं पर स्पेस क्रिएट करते हैं थोड़ा थोड़ा सा। चलिए यहाँ पे हम urethra को देख लेते हैं। तो लास्ट आएगा urethra. अगर हम इस urethra की बात करें तो हम बहुत शॉर्ट में करते हैं। यहाँ पर मेल में जो urethra होती है वो 15 टू 20 सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, क्योंकि मेल में एक्सटर्नल जेनाइटेलिया अलग होता है, पेनिस होता है और इसके अंदर urethra पड़ी रहती है, तो इसलिए काफ़ी लेंथ इसकी ज़्यादा होती है। वहीं पर जब हम फीमेल की बात करते हैं तो फीमेल में इसकी लेंथ ओनली 4 सेंटीमीटर होती है, ठीक है ना। इस चीज़ को हम रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में बहुत डीपली डिस्कस करेंगे। तो urethra और मेल में एक पॉइंट और ले लेते हैं। मेल में जो urethra ओपन होती है उस एपर्चर को यूरिनोजेनाइटल एपर्चर बोलते हैं, ठीक है, या फिर ऑरिफिस, यूरिनोजेनाइटल ऑरिफिस बोलते हैं। क्यों बोलेंगे ऑरिफिस? यूरिनोजेनाइटल ऑरिफिस रखिएगा आप। तो ऑरिफिस इसलिए बोलते हैं कि इस पार्ट से ही सेमेन भी इसी पॉइंट से बाहर इजैकुलेट होता है और दूसरा यूरिन भी इसी से बाहर निकलती है, ठीक है। जबकि फीमेल में हम इसको यूरेथ्रल ऑरिफिस बोलते हैं, ठीक है ना, क्योंकि फीमेल में ये पाथ अलग होता है और ये मेल में ये पाथ कुछ डिफरेंट होता है। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा।
कॉन्सेप्ट क्लियर करने की मैंने बहुत कोशिश की है, आप भी थोड़ा एफर्ट लगाइए, डेफिनेटली आपको समझ में आएगा। हमारे चैनल को देखिए, सब्सक्राइब करिए और उन लोगों को इन वीडियोस को उन लोगों तक पहुंचाइए जिनको ऐसे वीडियोस की रिक्वायरमेंट है। धन्यवाद।